Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. आज के वीडियो में हम लोग TMBU UNIVERSITY का सेशन 2020 से 23 वालों का पार्ट थर्ड का Paper7 का क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आया था और सजेशन जो हम दिए थे उसे कहाँ तक क्वेश्चन मैच किया। सबसे पहले आप देख लीजिए यहाँ पे ई सेवन लिखा हुआ है, इट मीन्स Paper7 का एग्जाम हुआ था। आज जो डेट है 3 अक्टूबर 2023 में एग्ज़ाम हुआ था और क्वेश्चन में भी एग्ज़ाम का जो ईयर है 2023 दिया हुआ है, क्योंकि जो सेशन है तो 2020 से लेके 2023 तक का है, ठीक है। हमेशा की तरह आपको टाइम 3 आवर का मिलता है और मार्क्स जो है 100 मार्क्स का एग्जाम होता है। तो अब आगे हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो आया हुआ है वो आया हुआ है write a note on pre independence Indian English poetry. Pre independence Indian English poetry पे नोट्स आया हुआ है जो कि 16 मार्क्स का है। आप लोग को हम बताए थे क्या कि Paper7 और Paper8 में ना मोस्टली क्वेश्चन, सारा क्वेश्चन जो है 16 मार्क्स का आता है। Paper5 और Paper6 में 14 मार्क्स का आता है और Paper7 और Paper8 में 16 मार्क्स का आता है, ठीक है। तो और ये वाला जो हम सजेशन में इंपॉर्टेंट बताए थे कि pre independence Indian English poetry आप लोग कंफर्म प्रिपेयर करके जाओ, क्योंकि हमेशा मोस्टली ये होता है कि एक साल प्री इंडिपेंडेंस इंडियन इंग्लिश पूछ दिया ना तो अगले साल पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडियन इंग्लिश पूछता है, ये हमेशा ऐसा ही होता है। तो लास्ट ईयर पोस्ट इंडिपेंडेंस आया था तो अब की बार चांसेस था कि प्री ही आएगा, तो वही आया। तो ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन तो सजेशन से मैच कर गया। अब हम लोग सेकेंड वाला देखते हैं। सेकेंड वाले में है attempt a critical appreciation of any one of the following. किसी एक पे क्रिटिकल एप्रिसिएशन बोल रहा है जो कि फिर से 16 मार्क्स का है, पोएम पे क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिखना है। तो इसमें हम 3 पोएम रिकमेंड किए थे। फर्स्ट रिकमेंड किए थे नाइट ऑफ स्कॉर्पियन, और इस इन तीनों में से ना बॉगमेयर रिकमेंड किए थे। बॉगमेयर थर्ड नंबर में पोएम, सेकंड वाला हमको याद नहीं है कौन रिकमेंड किए थे, बट थर्ड नंबर में बॉगमेयर भी बोले थे आप प्रिपेयर करके जाना, आपकी बार के लिए इंपॉर्टेंट है। 3 पोएम में से एक पोएम मैच कर गया है। और इसी के और में क्वेश्चन है critically evaluate Sarojini Naidu as a poet, तो ये हम इंपॉर्टेंट नहीं बताए थे। और जो भी बॉगमेयर करके गए होंगे सजेशन के अकॉर्डिंग वो कन्फर्म 2 नंबर वाला भी कर लिए होंगे। अब हम लोग थर्ड नंबर में देखते हैं। थर्ड नंबर में आया हुआ है summarise the ideas content in the secret of work. तो अब की बार के लिए हम बताएँ थे कि द सीक्रेट ऑफ वर्क अब की बार के लिए इंपॉर्टेंट है, आप लोग पढ़ के जाओ। तो जो भी पढ़े होंगे सजेशन के अकॉर्डिंग कंफर्म है वो ये वाला भी कर लिए होंगे, थर्ड नंबर वाला भी, तो ये भी 16 मार्क्स का हो गया। फोर्थ में है discuss the plot construction of waiting for Mahatma. तो हम आपको बताए थे कि वेटिंग फॉर महात्मा का समरी आप लोग को पढ़ के जाना है और plot construction waiting for Mahatma का आ भी गया है जो कि फिर से 16 मार्क्स का है। तो ये भी हो गया कि दोनों दो मैच कर गया। अभी तक जो भी क्वेश्चन हम लोग देखे हैं सारा मैच कर गया है। और आप सब क्वेश्चन में देखोगे नीचे एक और क्वेश्चन भी दिया हुआ रहता है, तो दोनों में से कोई एक करना होता है आपको, ठीक है। या तो फिर ऊपर जैसे 4 नंबर का ऊपर वाला कर लो, या तो फिर ये evaluate R K Narayan as a novelist कर लो। तो हम ये discuss the plot construction waiting for Mahatma ये करवाए थे। तो ये फोर्थ वाला क्वेश्चन भी जो है मैच कर गया। अब हम आगे फिफ्थ वाला देखते हैं। फिफ्थ में है एक्सप्लेनेशन, ठीक है, explain the following passage with reference to the context. इस पे जो है पेपर सेवन्थ के एक्सप्लेनेशन पे हम वीडियो नहीं अपलोड किए थे, लेकिन पीडीएफ हम Telegram पे अपलोड कर दिए थे, बता दिए थे कि ये सब इंपॉर्टेंट है, पढ़ के जाना। तो एक्सप्लेनेशन जो है दो आता है, एट टू ज़ा सिक्सटीन मार्क्स का। सबसे पहला जो एक्सप्लेनेशन है माई मदर ओनली सेड, तो ये काफ़ी फेमस लाइन है। जो लाइन है ये द नाइट ऑफ स्कॉर्पियन से लिया गया था, तो हम एक्सप्लेनेशन में इंपॉर्टेंट बताए भी थे, ये लाइन डिस्कस भी कर दिए थे पीडीएफ में। बट अगर आप लोग the night of scorpion poem भी प्रिपेयर करके गए होंगे ना, तो उसमें थोड़ा बहुत मतलब लिख सकते हो उससे रिलेटेड भी कि हम बोले थे the night of scorpion poem भी आप लोग को करके जाना है, ठीक है। तो ये एक एक्सप्लेनेशन तो हंड्रेड परसेंट मैच कर गया, जो हम बताएं सेम टू सेम लाइन आ गया। और इसी में और करके दिया हुआ है, दूसरे पोएम का एक्सप्लेनेशन है, the giant wears the scarf and the flowers are hung. तो दोनों में से कोई एक करना होता है, तो ऊपर वाला मैच कर ही गया, तो वही मोस्टली स्टूडेंट किए होंगे। बट ये जो सेकेंड वाला एक्सप्लेनेशन है ना, वो आवर कैजुरीना ट्री से आया हुआ है, जो कि टोरू दत्त का काफ़ी फेमस पोएम है, आप लोग के सिलेबस का ही है। तो ये सेकेंड वाला भी हो गया, मतलब दोनों में से एक करना था, एक मैच कर गया। उसके बाद बी में जो है लाइन आया हुआ है पहले, the miseries of the world can not be cured by physical help only. तो ये जो लाइन है ना, ये स्वामी विवेकानंद का लाइन है और काफ़ी फेमस लाइन है, तो ये तो हम नहीं रिकमेंड किए थे कि ये आप लोग को पढ़ के जाना है। इसके और वाले में देख लेते हैं कि और में क्या दिया हुआ है। इसके और में दिया हुआ है she had married a man of fortune that made it harder for him in the crisis. तो ये जो लाइन है ना, वो द ग्लोरी एट ट्विलाइट से आया हुआ है, बट ये भी हम रिकमेंड नहीं किए थे। तो एक एक्सप्लेनेशन जो है वो आपको थोड़ा प्रॉब्लम दिया होगा, क्योंकि बी नंबर वाला एक्सप्लेनेशन नहीं मैच किया जो हम बताए थे उससे। तो ये एट मार्क्स का थोड़ा सा अलग आ गया है सजेशन से। अब हम लोग देखते हैं सिक्स नंबर में क्या आया हुआ है। सिक्स नंबर में है choose the correct answer from the given option of the following. Correct answer choose करना, इट मीन्स ऑब्जेक्टिव है। टू टेन ज़ा ट्वेंटी मार्क्स का ऑब्जेक्टिव है। हमेशा हम आपको बताते हैं कि प्रीवियस ईयर का ऑब्जेक्टिव अगर आप करके जाते हो तो उसी से मैच कर जाता है। और अभी हम लोग देखेंगे कि कितना मैच किया है। पेपर सेवन के ऑब्जेक्टिव पे ना दो वीडियो हम अपलोड कर रखे हैं, पेपर एट के ऑब्जेक्टिव पे भी दो वीडियो अपलोड है। तो नेक्स्ट आप लोग का पेपर एट का एग्जाम होगा तो उसका वो ऑब्जेक्टिव अच्छे से देख के जाइएगा। और अगर कोई क्वेश्चन चाहिए तो आप कमेंट करके बता दो, हम आज उसका पीडीएफ पेपर एट का अपलोड कर देंगे, ठीक है। क्योंकि फिर परसों आप लोग का एक दिन के गैप के बाद एग्जाम ही है, वरना मोस्टली का समरी तो अपलोड है ही। तो शुरू करते हैं, इसका ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। ए नंबर में है Tagore was awarded the Nobel prize in, कि टैगोर को नोबेल प्राइज कब मिला। ये बार बार जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी आ रखा है, बार बार हम डिस्कस भी करते हैं नोट्स में कि टैगोर को जो नोबेल प्राइज मिला है ना वो नाइनटीन थर्टीन में मिला है। बी में है Shri Aurobindo breathed his last in the city of, तो ब्रीथेड लास्ट मतलब अपनी जो आखिरी सांस लिए ना तो वो कहाँ लिए, तो पौंडीचेरी में श्री औरबिंदो की मृत्यु हुई, तो लगभग आखिरी सांस जो है वो पौंडीचेरी में ही ले रखे हैं, ठीक है। तो सही ऑप्शन जो है बी का टू हो जाएगा। अब आगे हम लोग ऑब्जेक्टिव देखते हैं, टोटल टेन ऑब्जेक्टिव होगा, दोनों ईजी था और प्रीवियस ईयर से रिपीटेड ही था। सी में है Sarojini Naidu was born in a highly cultured family of, ये भी इजी है कि सरोजनी नायडू का बॉर्न जो हुआ था, जन्म हुआ था, वो किस फैमिली में, मतलब कहाँ की फैमिली में हुआ था? हैदराबाद की फैमिली में हुआ था। ये भी इजी ही है। डी में है Shri Ram is a character in, Shri Ram जो है किसमें कैरेक्टर है, तो आप लोग को पता होगा, आप लोग के सिलेबस में ये बुक है, आप लोग को क्वेश्चन भी प्रिपेयर करके जाना था। तो श्री राम जो है वेटिंग फॉर महात्मा का कैरेक्टर है, ये काफ़ी ईजी था। अभी तक जो चारों ऑब्जेक्टिव देखे चारों ईजी था, प्रीवियस ईयर से रिपीटेड था। उसके बाद फिफ्थ में आया हुआ है which of this poem is a sonnet, कि इन चारों में से कौन सी पोएम सोनेट है। तो इसमें जो सही ऑप्शन हो जाएगा ना वो बॉगमेयर हो जाएगा। अगर आप लोग बॉगमेयर पोएम की प्रिपरेशन करके गए होंगे जो हम आप लोग को सजेस्ट किए थे, तो कंफर्म उसमें हम डिस्कस कर रखेंगे बॉगमेयर एक सोनेट है, फोर्टीन लाइन्स की पोएम है, तो ये ई हो गया। अब सिक्स नंबर वाले ऑब्जेक्टिव में है Shri Aurobindo Savitri is an, Savitri जो था वो क्या था, एक एपिक था, एन एपिक। तो ये भी प्रीवियस ईयर में बार बार आ रखा है, तो अगर आप देख के गए होंगे वीडियो तो कंफर्म किए होंगे ये वाला भी। जी में है rose of God has been composed by, rose of God लिखा गया किसके द्वारा, तो श्री औरबिंदो के द्वारा लिखा गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी फेमस पोएम है, बार बार आता भी है। इसके बाद जी के बाद तीन और ऑब्जेक्टिव बचा हुआ है, तो उसको भी हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला है एट में Kamala Das belong to, Kamala Das जो है किससे बिलोंग करती है, तो पोस्ट इंडिपेंडेंस पोइट्री से बिलोंग करती है कमला दास जो है, तो सही ऑप्शन सेकेंड वाला हो जाएगा। उस एच के बाद आई में है who wrote the poem the lotus, कि द लोटस पोएम कौन लिख रखे हैं, तो आपको पता होगा लोटस जो है टोरू दत्त की काफ़ी फेमस पोएम है, तो टोरू दत्त सही ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद सबसे आखिरी वाला ऑब्जेक्टिव आ जाता है जे नंबर का। जे में है Nissim Ezekiel was born in, तो निज़ीम इज़ेकिल का जो जन्म हुआ कब हुआ, तो 1924 में हुआ, ये भी बार बार आता है एग्जाम में। तो यहाँ पे दसों ऑब्जेक्टिव खत्म हो गया, सारा ऑब्जेक्टिव प्रीवियस ईयर से रिपीट आया हुआ था और काफ़ी इजी था, क्वेश्चन भी इजी था, बस एक्सप्लेनेशन एक एट नंबर का अलग आ गया। तो आई होप आप लोग का एग्जाम काफ़ी अच्छा गया होगा। कैसा एग्जाम गया कमेंट करके जरूर बताइएगा और कितना ऑब्जेक्टिव आप लोग का सही हुआ, ठीक है। तो अब आगे आप लोग पेपर एट की प्रिपरेशन कीजिए और कोई क्वेश्चन अगर चाहिए तो आज ही कमेंट करके बता देना ताकि हम आज ही पीडीएफ अपलोड कर सकें एटलीस्ट, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करो।